वेलकम बेक सुरेंट्स अग्लो मोमेंटम का वो ही लेक्चछर हम कॉंटीनीव करेंगे जिसमें हम एक केस कैस कैस किए थे कि हम सिरकल इसे करे थे कि अगर बॉड़ी स्रतीूर्य को इकीज़िवाःेudं? तो इस case में क्या होगा, अब यही एक figure मैंने निकाल ली है, जिसके जरीए हम देख रहे हैं कि हमारे पास बॉडी है, जो कि और इंच कर देनोट की गई है, और उसका जो सेंटर से उसका डिस्टेंस है, वो students हमारे पास क्या है, और जो बॉडी है, वो क्योंकि सर्कल में रोट करें कि उसका डिनोट किया गया है, तो यहां से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जो है, मैं ब्लाक कला से शोग कर देती हूं, अब उसका जो लीनियर मोमेंटम होगा, यानि कि एक पॉइंट पे उसका जो लीनियर मोमेंटम हम देखते हैं, वो P is equal to M V जो हमने देख कि अधिन बोडि सरकल में बोडं चाहिए हो जवेक्शले में बोडू कर जिसनादब से ठीचिकल आज पार्टिकल या इसका जो कि शर्कल में तो उसके से किया होता है, तो याम अगूलर थैशना ञाल है, व्म हैरे ओमेगर उनिपार्फ 2,0 v और हमारे पास आप B भी कह सकते हैं, या फिर आप अगर मैं P की बात कर लेती हूं, R और P के दर्मयान जो हमारे पास एंगल बन रहा है, वो हमारे पास 90 डिग्री का बन रहा है, और फॉर्मूला जो के हमने पढ़ रखा है, कि R का वो हमारे पास होता है, R क्रॉस P, और R क्रॉस P को जब मैं एक्स्पैंड करती हूं, तो मैं पास क्या बनता है, R P into Sine of Theta, ठीक है, अब Theta की जगह, क्योंकि मैं 90 डिग्री टालूंगी, ठीक है, R into P जो है, और P जो हमारे पास लीनियर मोमेंटम है, तो मैं इसको क्या लिख सकती हूं, P को M V लिख सकती हूं, तो हमारे पास क्या फॉर्मूला बन गया है, M M V into R, M V R, ठीक है, यह चीज़ हमारे पास क्या बनगी, अगर हम देखें, कि हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, पिछले लेक्चर्स में, कि हमने लीनियर विलास्टी को रिलेट किया था, अगर विलास्टी से, बाइन एक्स्प्रेशन V is equals to R, ठीक है, यह हमें एक रिलेशन हमें बताया था, कि हमें लीनियर विलास्टी जो है, वो अंगुलर विलास्टी से किस सांसे लेट रहती है, और ओमेगा वहाँ पस क्या है, सुर्ण्स हमारे पास है, एंगुलर विलास्टी है, ठीक है, यानि के अगर कोई बाडी किसी एंगल पर मूफ करी हो तो उसके पास कौन सी विलास्टी होती है, धिक तो यह विलास्टी आ गी औरविलास्टी की वेलियू में यहां पुट करूँ, तो मेरे पास जो फॉर्मूला बन जाता है, वो क्या बनता है, M B is equal to R omega into R, तो मेरे पास यह फॉर्मूला बन जाता है, M R square into omega, M R square omega students, हमारे पास क्या है, angular momentum की एक फॉर्मूला जो हमने देख लिया, हमारे पास circular case में अगर कोई body किसी circle में move करी है, तो उस case में हमारे पास यह होगा, ठीक, अब अगर हम एक case consider करते हैं, कि हमारे पास एक rigid body है, ठीक है, rigid body जो है students, अगर हम उसका case consider करें, rigid body के लिए, तो rigid body के लिए हम देखते हैं, कि अगर मेरे पास, जिस तरह से मैं एक बहुत different color से इसको show कर देती हूँ, कि हमारे पास अगर यहां कुछ masses है, यानि कि एक, जसना से यहां तो मैंने एक particle की बात की ती, जो कि circular motion execute कर रहा था, लेकिन अब इसी चीज़ को मैं एक और case में consider करते हूँ, जसना से अगर मैं यहां आपको बना कर दिखाते हूँ, कि मैं आपको क्या दिखाना चाहरी हूँ, कि एक rigid body है, जिसे मैंने यह जसना से एक बैट है, फॉर एक्जम्पल, यह circular form बिल्कुल सर्कल में move कर रहा है, अब जब यह circle में move करेगा, यानि कि एक point के around, यह circular motion जो है, वो execute करेगा, तो अब इस rigid body के अंदर, हमारे पास काफी सारे particles होंगे, अब इसी चीज़ को मैं इसको एक figure में तिखा देती हूँ, कि हमारे पास एक figure है, जिसमें हमापा एक rigid body है, और उसमें हम देखते हैं, वो एक axis के around, वो rotate कर रही है, अब यह इसका एक axis है, जिसके around, जो है, इसकी rotation जो है, वो execute हो रही है, अब अब अगर हम consider करें कि यह rigid body, यूँकि हम जानते हैं, कि हज़ चीज़ मैटर से मिलके बनी है, और मैटर जो है, उसके अंदर हमें, एक अटम से हैं, पार्टिकल से हैं, अब यह इसके अंदर मैं कुछ small particles जो हैं, वो consider कर लिया है, यह मैं आपको just as a case दिखा रहू हूँ कि यह मैंने तीन particle consider करें हैं, अब यह उसका center axis है, जिसके जरिये मैं origin point, यानि कि O denote कर देती हूँ, यानि कि यह उसका center point होगा, इस body का center point है, वो मारे पास होगा, अब O से अगर मैं इस particle तक का distance देखती हूँ, तो वो मेरे रपास क्या है, students R1 है, ठीक है, इसी तरह मैं देख सकती हूँ कि इस point से, इस particle तक का distance है, वो मेरे रपास क्या होगा, R2 होगा, और इसी तरह अगर मैं यह particle यहाँ पे, इसके बज़ाए में इसको यहाँ consider कर लेती हूँ, जिसना यहाँ मैंने इसको consider कर लेती हूँ, ठीक है, एक और particle वो उसका यहाँ से यहाँ से यहाँ तक का distance है, वो मेरे बस क्या होगा, students R3 होगा, आप देख सकते हैं कि यह तीनों जो हैं वो different distances हैं, याँ कि एक पॉइंट यहाँ हैं, यहाँ हैं, यहाँ हैं, याँ कि इनके distances जो हैं, वो different हैं, और इनके message जो हैं, for example मैं M1, M2 और M3 जो हैं, वो इनको उसी तरह से मैं इनको message भी दे दी हैं, मैंने M2, M1, M2 और M3 जो हैं इनके masses हो गएं, अब अगर students मैं इस case के लिए, इस case के लिए, मैं जो हैं इस पूरी rigid body, यानि कि यह rigid body है, इसके लिए मैं अगर इसकी angular momentum की value निकालने चाहती हूँ, तो वो मैं किस तरह से निकालूंगी, कि अगर मैं for example, यहां मैं L किस तरह से निकालूंगी, कि अगर मैं इन सारे masses को multiply करूं, square of their radius से, क्योंकि हम formula जो पढ़ चुके हैं, क्या है, क्या है, कि मैं इन सारों को sum करना है, क्योंकि sum, जब मैं करूंगी, तो मेरे पास क्या बन जाएगा, कि वो पूरी एक rigid body बन जाएगी, क्योंकि इसमें a lot of number of particles आएगी, यानि कि इसमें धेर, जो हैं, वो बहुत n number of particles आएगी, यानि कि बहुत जादा particles दें, जिनको हम count भी नहीं कर सकते हैं, तो मैं क्या करती हूँ, कि मैं summation कर लेती हूँ, summation का क्या मतलब है, student sum up कर देना, ठीक है, sum up कर देती हूँ, क्या, कि मेरे पास एक m i, यानि कि, i-th जो mass है, वो mass को multiply करूँगी, radius के square के साथ, यानि कि, for example, मैं इसको इस तरह से लिख सकती हूँ, जिस तरह से एक स्टक मैं आपको इससे पहले भी तिखा देती हूँ, कि मैं क्या कर रही हूँ, कि मेरे, for example, मेरे पास क्या है, m1, यानि कि, एक mass m1 into r, 1 square into omega, यानि कि, omega मेरे पास क्या है, angular, angular velocity है, अब angular velocity क्योंकि, इस body की, पूरी rigid body की, क्या होगी, same होगी, और वो इसी axis के लाओं होगी, यानि कि, जो l की direction है, वो ही students हमारे पास, omega की direction होगी, क्योंकि, अगर आप देखें, कि, यहाँ l जो है, वो m r square omega है, यानि कि, omega की direction है, वो ही हमारे पास, किस की direction होगी, l की direction होगी, और m और r जो है, वो तो हमारे पास, क्या है students हमारे पास, scalar quantity है, लेकिन omega जो है, वो क्या है, vector quantity है, तो इस वाइसे, omega की direction है, वो ही हमारे पास, l की direction होगी, और plus मैं करती हूँ, m2 r2 का square, into Omega plus m m3 into r3 square into Mega plus dot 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 इन सब को जो है वो मैं add up कर रही हूं और मेरे पास for example N अगर मेरे पास N is के अंदर particles है यानि के N कोई भी number हो सकता है 100 हो सकता है या कोई भी number हो सकता है तो N rn का square into यह इस तरह से मेरे पास एक पूरी सीरीज में इन सब को एड़ उप करूंगी जिस से मुझे पढ़ चलेगा कि अगर मैं इस सारे मैस्स को इस तरह से एड़ आप करूं तो मेरे पास टॉटल रिजिड बॉडी की एंगुलर मुमेंटम मुझे सकता है और अब मैंने क्यूंकि प्रकुनिकर अर्फ शेरीस प्रामे लिखया है कोके सुम को डिम्नोट देने करेंगा। प्रकुन आइजरी इसे लेख incl. ₱् अब टुब नचु कि पृत्यू कर देसytyy slept the time to me ये हमारे पस पूरी एक टर्म है और example equation उमेगा फूरिक्या से एक जीक्षेस के लॉंग होगी तो ये इस तर्ह से हम पूस्ड सकते हैं。 और अगर हम निया है कि हम पर पिस्ने लेक्शिर्स में ठीज भाले अनस्याम थूर êtes मोमेंट ओधिर नौं lif that if under did not consider the coefficient of cos फॉर्मूला भी हमारे पस यही होता है कि वह समेशन यानि कि रिजड़ बॉड़ी के लिए उसकी जो फॉर्मूला है वो हमारे पस क्या है I is equal to 1 to n into m i into r i का स्केर यानि कि यह हमारे पस क्या है moment of inertia तो L जो है वह हम क्या लिख सकते है I into omega यानि कि i into omega जो है वो वापस क्या बन गया है students हमारे पास angular momentum बन गया है for our rigid body तो इस तरह से हमने जो है इसका formula जो है वो calculate कर लिए है तीक अब scientist जो है students वो differ करते हैं हमारे पास spin motion को orbital motion से या फिर आप कह सेते हैं यानि कि इन दोनों में जो है एक difference जो है वो डिफाइन किया जाता है अब अगर देखा जाए तो इसी basis पे जो है वो हमारे पास इनके जो angular momentum है वो उनको भी डिफरेंट नोटेशन जी है गही है जसना से spin motion में हम जो angular momentum है उससे L0 से डिनोट करते हैं और अब अगर आप देखें कि इसमें जो बेसिक डिफरेंट से हमारे पास और पास अगर बोडी जो है वो एक पॉइंट के अराउंड जो है अपनी रेवलुशन कर रही हो तो हम यह कहते हैं कि यह ऑर्बिटर मोशन एक्जिक्यूट कर रही है जिसना से यहां डिनोट के जा र जो है जो हर्फारी है लेकिन एक बोडी जो है वो अपने एक्सेस के राउंड ही मोशन कर रही हो तो ऐसे मोशन जो है वो हमारे पास कहा कहनात है यहां आप पास कि जाए इसकी बेस्टे यह है इस पिनिंग टॉप यह अपने एक्सिस के अरांड भी रोटेशन परफॉर्म कर रहा है और इस इस की डेली लाइफ से घर वे एक्जामपल रेके हैं तो हमारे पास अर्थ की जो है एक्जामपल आजाती है जो के सन के आरांड अपना ओर्बिटल मोशन भी एक्ज़क्य मुमेंट